So hello students, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल brown study में। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं statue of equality से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपको हाल ही में होने वाले सभी एग्जाम्स में देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, statue of equality किसकी मूर्ति है या किसकी प्रतिमा है। तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। राइट आंसर आपका हो जाएगा ramanujacharya, तो ऑप्शन ए आपका हो जाएगा राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है सेकंड नंबर, जिसमें बोला गया है statue of equality का उद्घाटन कब किया गया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि statue of equality जो है उसका उद्घाटन किया गया था पाँच फरवरी को। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच फरवरी दो हज़ार बाईस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है थर्ड नंबर, जिसमें बोला गया है statue of equality का उद्घाटन कहाँ किया गया। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है फोर्थ नंबर, जिसमें बोला गया है statue of equality का उद्घाटन किसने किया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number A, Narendra Modi, जो कि अपने भारत के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है फिफ्थ नंबर, जिसमें बोला गया है statue of equality की ऊंचाई कितनी है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि statue of equality जो है उसकी ऊंचाई है दो सौ सोलह फीट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दो सौ सोलह। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है सिक्स नंबर, जिसमें बोला गया है विश्व की दूसरी सबसे बड़ी बैठी हुई मूर्ति कौन है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D, statue of equality. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है सेवन्थ नंबर, जिसमें बोला गया है विश्व की पहली सबसे बड़ी बैठी हुई मूर्ति कौन सी है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Buddha statue, जो कि थाईलैंड में स्थित है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है एट्थ नंबर, जिसमें बोला गया है statue of equality कहाँ पर स्थित है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Hyderabad, Telangana. क्योंकि आपको पता होगा कि तेलंगाना में हैदराबाद स्थित है, वहीं पर इसका अनावरण किया गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है नाइन्थ नंबर, जिसमें बोला गया है संत ramanujacharya का जन्म कहाँ हुआ था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है टेंथ नंबर, जिसमें बोला गया है संत ramanujacharya का संबंध किस धर्म से है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सनातन धर्म। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है इलेवेंथ नंबर, जिसमें बोला गया है संत ramanujacharya का जन्म कब हुआ था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक हज़ार सत्ताईसवीं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है ट्वेल्व नंबर, जिसमें बोला गया है संत ramanujacharya के बचपन का क्या नाम था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लक्ष्मण। क्या था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लक्ष्मण। तो यहाँ से आपके सभी इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैंने इस PDF में सिर्फ उतने ही क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो यहाँ तक का आपका ये वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया टॉप ट्वेल्व क्वेश्चंस। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, साथ में इसका PDF आपको टेलीग्राम चैनल में अपलोड करके दे दिया जाएगा, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए कल मिलता हूँ मैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।